कक्सा 10 NCRT गडी प्रश्णावलिय 12.2 वर्तों से सम्मधित 6 तरफल तो देखो मेटा इससे पहले हमने सवाल नमर 6 तक कर लिये थे आज हम सवाल नमर 7 से आगी के सवालों कोल करेगे ठीक है तोड़ा बीज में ब्रेक लग गया था आफेले एक्जाम की वज़े से अब आपकी क्लासे कंटिन्यू चलेगी और जल्दी आपका ये पूरा कोर्स करवा दिया जाएगा तो देखो सवाल नमर 7 में क्या लिखा है त्रिज्या 12 सेंटी मिटर वाले एक वर्त की कोई जीवा के अंदर पर 120 डिगरी का कोण अंतरित करती है संगत वर्त खंड का छेतरफल यह 12 सेंट अभी स्वर्थ पर कोई जीवा है ये जीवा ठिक यह जीवां के अंदर पर 120ी का कोण वहां कितने का 120 डिगरिक और ये तरिज्या कितने से मिपी की 12 से मिपी तो हम्में कहा है कि यह लगू यह संगत वर्त खंड का चेतर फिया ग्यात खरें दो यह वाला वर्त ओर बराबर कितनी है 12 cm और टीठा टीठा कौन दे रखा है कितना एक 120 दिगरी दे रखा है ठीक है और आगे क्या लिखा है और इसमें कहा है कि पाये का मान 3.14 पाये का मान कितना लेना है 3.14 और एक और कहा है कि अन्रूड 3 का जो मान है ना वोनों एक पॉइंट साथ ती यह कायब से ठीक है बाद समझ पारी है बारा से मित तरिजा वाले वर्थ की कोई जीवा के अंदर पर 120 डिगरी का कोड़ बनाती है तो संगत वर्थ खंड का चेतरफल ग्याद करो देखो हमें क्या ग्याद करना है संगत वर्थ खंड का चेत प्रफल संगत वर्थ खंड मतलब लगू वर्थ खंड ठीक है ना यादे सुत्र बताव क्या होता है पाइज आर स्क्वाइर टीटा बटा तीन सो साथ माइनस एक बटा दो आर स्क्वाइर साइन ठीटा ठीटा का मान कितना है एक सो डीस ठीक है यह अब बान रखेंगे दे रखा है ठीक है त्रिजया कितनी है बारा इंटु बारा इसको आरे दो बार लिखेगे टीठा कितना है एक सो बीस बटे में 360 माइनस एक बटा दो इंटू आर का मान बारा इंटू बारा इंटू अब देखो साइन 120 डिग्री से लिए 120 wollt नहीं है किए अपनी सालनी तो आपको क्या करना है अगर साइन 120 तो इसके-ादा कर लो कितना 63 साइन 120 का मान बराबर होता है तो हम यहाँ पर 120 की किस किस्तीयों घृच्वी साथ क denominator गएंडर तीन ड्साइन 63 को श्चाół इसकी जगह तो तीन बटा हल करेंगे आप का अंसरा जाएगा जीरो से जीरो बारतिया 36 और तीन से कड़िया कितनी बार तीन चोको 12 चार बार गोड़ा कर लेंगे उपर सबको तो यह हो गया तीन पॉइंट एक चार इंटू बार चोक अड़ चास बार चोक अड़ चास माइनस देखो दो से कड़िया छे बार दो से कड़िया छे बार चगना का 36 और अंडरूड तीन का मान दे रखा है एक पॉइंट सातते इन दोनों में गुणा गरों तो देखो तीन पॉइंट 1 चार को किसे गुणा करेंगे अड़ चास से पुणा करो आड़ चोक असिलका ौइत कम आट एकम आड़ तीन आटसिलका' आरेट थिया चोहीं से एक 25 चार चोको 16 चार एकम चार ओर यह चारती 12 यह आगे 2, 7, 0, 5, 1 और कितने के बाद पोइंट 2 के तो आगे 150.72, 150.72 माइनस यह दोनों गुणा करों, तो कितना है वही देखों, 1.7, 3 को किसे गुणा करना हैं, 36 से, गुणा करों, 6 एकम 6, 4, 10, इंटू, 3 तिया, 7 तिया, आसिल का, 3 एकम 3, 2, 5, तो आगे 8, यह आगे 2, यहां भी 2, और यहां 6, कितने बाद पोइंट, 62.28, कितना आगे, 62.28, अब 150 में बागी कर लेंगे, तो 62.28 गटा हो गई, ठीक है, तो 12 में से 8 गया तो, 4, 6 में से 2 गया तो, 4, पोइंट, 10 में से 2 गया तो, 8, 14 में से 6 गया तो, 8, तो बताओ कितना आ गया, 81.44, मिटरे सेंट, सेंटिमेटर स्कुआ है, यह आ जाएगा आपके संगत, वर्थखंड का चेत्र, आगे समझ में, तोड़ा जोडबागी, गोडबाग सईसे करना है, इसमें गलती नहीं करनी है, बागी बिलकुल आसान है, उतारो, अब देखो सवाल नम्मर आठ, देखो द्यान लगना अभी आर्दवार्शी परिक्सा में आया था तुम्हारी यह सवाल, हाना, पंदरा मिटर बुजा वाले एक वर्गाकार गास के मेदान के एक कोने पर लगे खूटे से एक घोड़े को पांच मिटर लंबी रसी से में बेकल जांद दो विटा, यह वर्गाकार गास का मेंदान, वर्गाकार का मतलब जानते हो जिसकी 4 बुझह क्यां पर प्रतेख कोन, कि तने डिगरी का हो 9, मतलब हो 5 बोब रहत पन इसलिए और प्रतेख का यह 15 मिटर आध यह 15 मिटर तो यह भी ये भी और ये भी 15 मिटर क्योंकि बराबर है आप इसमें कहाई कि एक कोड़े पर एक खुटा है ये मालो इसकोड़े पर ये खुटा है और इस खुटे के गोड़े को बाधा गया है और जो रसी है न रसी उसकी लंबाई ये 5 मिटर, किती लंबाई है? पाँच मेटर यहां गोडा बंदा हुआ है ठाब आगे लिखा है गयात करना है क्या है नंबर एक बेदान के उस बाग का चेत्रफल जाह गोड़ा गास चर सकता है अब गोड़ा यह रसी है तो गोड़ा कां की गास चर लेगा यहां तक चले गाई यह यह जह ऑप बढ़ गया? त्रिजय खरन्डे क्या बढ़ गया त्रिजय खर्ण भी आइद चीज़े और टेख्ल एक त्रिचय खर स्कान्द जानना है? थीटा तो बताओ कोण कितने डिगरी का नबब क्योंकि वर्ग अर और त्रिज्या कितनी पांच रसी की नम्दीए पांच मिट्र की लम्दीए नमबर एक ज्यान लगा हो हमें क्या जियाद करनाय में लिख देताओं इसमें क्या लिखा है मैदान के उस बाग का छेत्रफल छेत्रफल जहां जहां घोड़ा गास चर सकता है यह ग्याद करना है ठीक है आप देखो इसके लिए एक तो चीए त्रिजया तो गोड़े की रसी की तिलंबी है पांच मेटर एक चीए ठीठा किते डिगरी का कोड़े नब और यह वाला बाग क्या के लाएगा त्रिजय खंड तरीजयखंड का सब्ममेस चत्रपल यह चतूरतांज को यह के बात राएख बताव क्या होता है फाय का मां और इसमिंट है और इसमें रहा है ःओ ह है इसमें दे रहा है थेंपायों पॉइंट एक चार ठीक है पाय का मान तीन पॉइंट एक चार इंटु त्रिज्या पांच पांच इंटु पांच इंटु ठीठा नब्बर बटा तीन सो साथ जीरो से जीरो लोचो का पॉइंट एक चार सीदर काट लो इसको चार जायेका नहीं तो एक टीस हो गया तो क्या जाएगा जीरो पॉइंट आ जाएगा अरगल फोइंट और गलाए जीरो पॉइंट पेट-टायर जाएगा के जीरो पॉइंट साथाट पांच इंटू पचीस बोड़ा कर लो डूनों को पत्षीस पंजे एक सो पत्छीस हासिल का 12 पॉचीस ऐटे दोसो दोसो और बारा दोसो बारा दो हासिल का 21 पर चीस साहते एक सो पिछेकतर एक सब पिचेतर में कित जोडेंगे 21 एक सो छिंड में एक सो छिंड में बताओ किते बाद पॉइंट एक दो तीन एक दो तीन और मिटर सेंटिमेटर मिटर मिटर स्क्वाइर तो बताओ गोड़ा कितनी गास खाएगा 19.625 मिटर स्क्वाइर एक तो यह ग्याद करना है अब नमबर दो देखो हमसे कहा है चरे जा सकने वाले 6 रपल में वर्दी ग्याद करनी है आदी गोड़े को 5 मिटर लंबी रसी के इस्तान पर 10 मिटर लंबी रसी से बांद दिया जाए अब अब गोड़े को क्या क्या है 5 hour का सका एगा यह वानिका आला तो हमें बताना है شE रफल में कितनी वर्णी हुई यह वर्णी हुई आदा यह जीदकर नोय तो तो सकतिंच पले स्टील fingers ॅरो फिर उसमें से यह वाला जाएगी माइन लड़ मेंबे हात को तो व्य हीज़ फिर क्या गयाद करना है तीरजय खंड का स्ट्रफल अब बताओ त्रिजया कितनी हो गई? तॉस मेटर है 3 न讲 कितनी हो गई? 10 मेटर और ठीटा वही कितना रहेगा नब और चाहित प्शाटर और पै का मान लिई कितना 90 32 160 से 0 जोचो का 36 अब देखो यह दोजीरो के वज़े सी पॉंट अट जाएगा क्युकि पॉंट के बाद 2 उंगंग है ना पॉंट जाएगा बतब यह किता रहें तो यह तीन सो चोधा अब चार का बाग दो यहाएगा कितनी बाद 78.5 पॉइंट पॉइंट पांच यहाएगा तो यह यह था अना पॉइंट 2 के पीचे चला जाएगा 78.5 और मिटर है क्या है मिटर स्कॉर मिटर इसकॉर अगर यह 10 मिटर की लंबी रसी कर दे दो इतनी गास त्वाइगा ठीक है लेकिन हमें क्या ग्याद करनी है चैत्रफल में व्रदी तो क्या करो बड़े त्रिजे खंड में से क्या गटा दो तो इसमेंग कितना उनीज पॉइंट-चैड़ पांच गटाओ ओ यहां गटा देता हो मैं कि 70.5 में से गटाएं कितना 19.625 जीरो जीरो लगा सकते कितना बज़ गया 5 कितना बज़ गया साथ चार रहे गया उदाने चोदा चोदा में से इच्छा गया तो आठ पॉइंट और यहां कितना रहे साथ 17 हो गया 17 में से नो गया तो आठ और यहां कितना छे पांच बज़ गया तो कितना बज़ गया इतने वर्दी हो जाएगी चेतरफल में अठावन पॉइंट आठ साथ पांच मेटर इसको है इतने चेतर पर ज्यादा चारा खाएगा वह गास खाएगा आगया समझ में वहले क्याद करेंगे पांच मेटर त सवाल नम्मर नो ज्यान से देखना वही एक वर्ताकार ब्रुच को चांदी के तार से बनाया जाना है जिसका व्यास 35 mm है तार को व्रत के पांच व्यासों को बनाने में भी प्रियुक्त किया गया है जो उसे दस बराबर त्रिजेखंडों में विबाजित करता है जैसा कि आ नम्मर एक कुल वान चिद चांदी के तार की लंबाई ब्रुच के प्रतेक त्रिजेखंड का चेतर फल देखो ध्यान लगाओ एक चांदी का ब्रुच बनाया गया है ब्रुच मतलब देखो ऐसा है ऐसा गोला कहा रहे आब इसका जो व्यास है वो 35 mm व्यास यह केंदर हो ग कितनी है 35 व्यास बोले तो डी कितना है बताओ 35 mm तो बताओ त्रिज्या कितनी हो गई 35 बटा 2 mm हो गई अब एसे इसमें पांच व्यास लगें कितने लगें पांच देखो मान लो एद दूसरा यह तीसरा यह छोटता आ ना चार और एकों लगा देते यह पांच ठीक है पांच व्यास है और पांच व्यास ने इसको दस बागों में बटा है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ठीक है 10 बड़ाबर बागों में बटा है बात समझ में आ लही है यह चान्दी का ब्रूच बना हुआ है चांदी के तार से बनाया गया है ठीक है जिसमें पांच व्यास लगे है ठीक है और हमसे कहा है नमर एक एक तो ग्याद करो आप चांदी के तार की लंबाई नमर एक क्या ग्याद करनी है चांदी के तार की लंबाई अब बताओ बिटा चांदी का तार कहा कहा बयात है और ये पांच व्यास चांद और लमड़िए क्या sect थो ब्यास ठी से मकले के पर तो समझ महारी बात, पांच का तो, पांच, इंटू बताव, व्यास कितना है, पे तीस, कितना है, पे तीस, प्लस, वर्थ की परीदी, तू पाई, आर, गुणा करो, पचाम, पचीस, पांश थी, पंदराव, दो, सत्रा, प्लस, दो इंटू पाय का मान, 22 बटा, तिरिजे कितनी ह 33 बटा दो 33 बटा दो साथ उपंजे दो से दो बाइस पंजे एक सो दस समझे अरिवाद दोनों को जोड़ दो कितना हो गया 205CMM बताओ तार किता लंबा है 205CMM आगे बाद समझ में पहला तो यह ग्यात करना था अब दूसरा क्या ग्यात करना है दूसरा ग्यात करना है ब्रुच के प्रतेक त्रिजेखंड का छेतरफल ब्रुच के प्रतेक त्रिजेखंड का एक ग्यात करने के प्रतेक हो जाएगा अना दूसरा नमर दो हमें ग्यात करना है ब्रुच के प्रतेक कि त्रिजे खंड का शेतरफल जाना बताओ त्रिजे खंड के लिए दुछ नहीं कономी बताओ यह क्या नहीं है हम कॉन ग्याद कर लें कैसे ठीटा गयाद करेंगे बताओ पूरा कोन कितने का 306 कितने गाँ इसके किते बागे दस किसका बाग दे देंगे 10 का जीरो से जीरो बताओ ठीटा कितना आगया 36 डिगरी अगया अगया अब दाओ तरिजय खंट का सुत्र क्या होता है पाई आर स्क्वाइर ठीटा बटा तीन सो साथ यह होता है पाई का मान बाइस बटा साथ यहां लेकर पाई का मान बाइस बटा साथ इंटू त्रीजा कितनी यह रही पेतीस बटा दो पेतीस बटा दो इंटू पेतीस बटा दो इंटू ठीटा कितना 36, ठीटा कितना, बटा, 360, आजागा, 37 से कड़ गया कितनी बार, 10 बार, कड़ गया न, और ये देखो, साथ उपंजी है, 33, पांच दुनी, 10, दो से कड़ गया, 11 बार, अब तोड़ी कट रहा है, गोड़ा कर लो, 11, 5, 55, हासिल का, 5, 11, 3, 33, पांच, 38, और बटे में, दो दुनी, 4, M, क्या है, M, M, E, ये न, M, M, स्क्वाइर, ये आ जाएगा, इस प्रतेक, बुरुच के प्रतेक, तिर्जेखंड का, 6 रफल, आगे समझ में, अगला भी स्चेम, ऐसे ही है, जल्दी करो, वो भी बता देते ह झाल करते हैं पुमersonरtechn कंई में ये चीताने करते हैं ये करते हैं, Usimonir माएवागव च्टेओंट, चाहिएे लगला आएवाशय हैं, ऑ्वासकाल capability, वित का प्रते हैं तो किया चाहिए दाएवा प्लकुटUP चास्टन क कुमना इचम से लवाटने के लग़ते हैं, वित हैं